हलो अश्का में नाम है सुनेल और आप देख रहे हैं कॉमेंट्स पॉइंट कैसे हैं बच्छे लोग सारे आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाले डिस्कस करने वाले आज के वीडियो में life insurance और general insurance के बिच में difference तो पंचाइधी बंद करते हैं सीधा चलते हैं वीडियो में सबसे पहला point देखते हैं in case of life insurance the risk involved is certain life insurance में जो risk होती है वो certain होती है that means आपकी हमारी या मेरी death होना certain है तो यहाँ पर risk क्या है, risk है death होना और life insurance में death हर person की होती है जो person आया है दुनिया में उसको जाना भी है तो risk होना, loss होना यहाँ पर, risk मतलब loss यहाँ पर certain है, होना ही होना है अगर आप life insurance करा रहें तो आपकी एक time बाट death होनी ही होनी है तो event जो है, risk का वो होना ही होना है यहाँ पर बात करें, general insurance में इसमें marine आता है, fire आता है और miscellaneous insurance आते हैं, right यहाँ पर in general insurance, the risk involved is uncertain जब भी आप insurance करा रहें, अपने goods का, property का तो उस property को loss होना uncertain है, जरूरी नहीं है अगर आपने vehicle का insurance करा है तो vehicle आपका चोरी होगा, accident होगा, जरूरी नहीं है यह क्या है, uncertain event है, हो रहा है बच्चो clear, चलिए second point Life insurance is a contract of guarantee, जी हाँ insurance agent आपको guarantee देता है कि इतने साल बाद आपको इतना amount मिल जाएगा और जब तक आपकी policy है आपका health insurance है, इतना इतना आपका sickness insurance है, medical insurance इतना है, आपका मतलब आपको guarantee देता है कि इतने time तक अगर आपने 20 साल, 20 साल तक insurance कराया है तो यहाँ पर क्या होगा, कि आपको insurance company के दोगर guarantee दी जाएगी इतना amount आप premium में pay करेंगे और एक time बाद आपको इतना amount बढ़ कर मिल जाएगा हुराइ, clear बिलकुल general insurance are the contract of indemnity are the contract of indemnity that means loss होने पर ही insurance company आपको पैसा देगी I repeat, loss होने पर ही insurance company आपको पैसा देगी यहाँ पर loss होने का weight नहीं करेगी insurance company, जितने भी time period के लिए आपने life insurance ले रखा होगा उस time period होते ही आपको पैसा मिल जाएगा double होके जितना भी आपने policy amount ले रखा होगा है, जितने की भी आपने policy ले रखी होगी, I hope I'm making sense यहाँ पर loss होने पर ही insurance company आपको compensation देगी बिना loss होए आप company के पास जाके compensation नहीं मांग सकते हैं, who are I clear? third point, life insurance contain the elements of protection as well as investment जी हाँ, अगर आपने life insurance करा रखा है, तो आपकी life तो protect है ही अगर आपकी life को कुछ भी हो जाता है मान के चलिए, आपने 10 साल का insurance policy ले रखीए, उस बीच आपकी life को कुछ भी हो रहा है, तो आपको health cover, medical cover, बहुत सारे cover मिल जाते हैं, plus investment कैसे है, जो भी आपका premium जा रहा है 10 साल में, मान के चलिए आपका 1,00,00 रुपए premium जा रहा है लेकिन आपको 10 साल mature होने के बाद, 10 साल होने के बाद mature मतलब पूरे होने के बाद, आपको वो 1,00,00 के 2,00,00 रुपए amount मिल जाएगा है, जितने के भी आपकी policy होगी, हो रहा है clear, तो यहां पर क्या है, protection दो होई रहा है आपका 10 साल तक आपकी life protect है, plus आपका investment, that means जितना premium आप भर रहे हैं, उसका double आपको मिल जा रहा है, इससे बढ़िया और क्या चीज़ हो सकती है, right यहां पर, it contains the element of protection only, यह सिर्फ आपका protection करता है, यहां पर ऐसा कुछ नहीं है, कि आपने premium इतना दे रहे हो, तो आपको इतना पैसा double होगा, नहीं, जितने का भी आपका cover होगा, जितने का भी loss होगा, simple, as simple as that, जितने का भी loss होगा, उतना पैसा आपको दिया जाएगा, loss होगा तब, होगा है, चली आगे insurable interest must be present at the time of taking the policy, insurable interest मतलब जिस भी चीज़ का आप insurance करा रहे उससे आपको personal attachment होना चाहिए, emotionally connect होने चाहिए, emotionally attached होने चाहिए उस चीज़ से, उस चीज़ को loss हो रही है तो आपको भी loss होना चाहिए, उस चीज़ को अच्छा हो रहा है, तो आपको भी अच्छा लगना चाहिए मतलब, emotionally connect, right alright clear, at the time of taking the policy, life insurance करवाते वक्षुद का, अपनी life से प्यार होना चाहिए आप, right यहां देखते है, insurable interest must be exact at the time of taking the policy दो जगे होना चाहिए है, पर दो जगे ज़रूरी नहीं है at the time of taking the policy हो, चल जाएगा right, लेकिन यहां पर at the time of taking the policy, तब भी होना चाहिए, plus at the time of loss जो भी property को think को, जो भी चीज़ को आपकी loss हो रहा है उस वक्त भी insurable interest होना चाहिए, that means वो चीज़ आपके लिए pre होनी चाहिए, आपके लिए emotional attached होनी चाहिए हो आप उस चीज़ से, मतलब आपके लिए वो अभी भी interestable होनी चाहिए, इसमें आपका interest होना चाहिए हो रहा है क्लियर, life insurance ने सिर्फ at the time of taking the policy, simple difference हो रहा है क्लियर, आगे बढ़े, in life insurance, medical examination of assured, मतलब हम is necessary, हमारा medical check-up करा जाता है, क्योंकि हो सकता है, आप अपनी बिमारियां छुपा लो, insurance company से, और insurance company से बड़ी मोटी रकम वसूल लो, in the sense of taking the large amount of insurance policy, ऐसा नहीं होता है, हर insurance company इस पर ही आपको policy a lot करती है, देती है, right, no medical examination is required in case of fire and marine insurance, general insurance में, medical check-up जैसी कोई विवस्था नहीं है, लेकिन करवाया नहीं जाता है, especially in the case of fire and marine insurance, हो रहा है क्लियर, life insurance premium once fixed cannot be altered, बहुत जरूरी है, अगर आपने 10 साल की policy ले रखिये, और insurance agent ने आपको बोल रखा है कि, sir आपको हर महने 200 रुपए, 300 रुपए देने पड़ेगा, यह amount fixed रहेगा आपका, तो 10 साल तक आपको यही amount देना पड़ेगा, 200-300 रुपए आपको हर महने निकालने पड आगे है, premium may be altered at the time of renewal of policy, एक तो general insurance 10 साल, 15 साल के लिए नहीं होता, हड़ साल, हड़ 6 महने में renew कराना पड़ता है, वापिस से करवाना पड़ता है, internet pack एक मैने, तीन मैने का यह होता है, वापिस से खत्म हो जाता है, वापिस से करवाना पड़ता है, same general insurance में भी होता है, यहा वैसे ही, GIC में, general insurance में, premium जो है, कम या ज्यादा हो सकता है, right, the assured can surrender a life insurance policy before its maturity, अगर आपको लगता है कि वह पैसों की requirement है, हमारी policy 10 साल की थी, हम तुडाना चाहते हैं, हम policy को company को दे देंगे, और company से जितना भी पैसा बनता है, हम ले लिंगे, बिलकुल कर सकते हैं, in case of a life insurance, हो रहे clear, लेकिन, general insurance की case में, in case of fire and maritime insurance, insured cannot surrender his policy, नहीं जी, हमने goods का, हमने insurance करवा रखा था, loss तो हुआ नहीं है, हमने call करा, कि sir, हमें लगता है कि हमारा loss होगा कुछ time बाद, इतना loss हो सकता है, कि आप हमें इतना पैसा हमारे account में दाल सकते हैं, ऐसा होगा, नहीं होगा, right, तो आप time से पहले, maturity से पहले, policy surrender नहीं कर सकते हैं, in case of a life insurance, I hope I am making sense, right, time period of life insurance is much longer, generally between 15 to 20 years, generally between 15 to 20 years, may vary slight a bit, from 10 to 25, 21, might be, right, इस case में general insurance में shorter duration होता है, one year, और lesser than one year, right, time period is generally short, that is one year, alright, clear, I hope so, इस से simple difference आपको कहीं नहीं मिलेंगे, right, और अगर समझाने का तरीका पसंद आया है, अगर एक दो point miss भी हो गए हैं, समझ में नहीं गया हैं, तो एक बार record में या repeat में ये video देख लीजेगा, एक एक point में छब जाएगा, exam से पहले repeat mode पे सारे video चला लेजेगा, एक topic आपको अच्छे से revise हो जाएगा, I hope so, follow कर रहे होंगे, पूरी series को हमारे description में पूरा link मिल जाएगा, सारे videos back to back, topic by topic बन रहे हैं, I hope so, follow कर रहे हैं, career related जो भी आपको doubt है, मुझे instagram में message कर सकते हैं, जिस भी examination क आप तयारी कर रहे हैं, best book का suggestion चाहते हैं, उसकी लिए भी instagram में message करके suggestion ले सकते हैं, मैं सारी book आपके साबने list तयार करके दे दूँगा, right, मुझे instagram में, facebook में, tiktok में, जिस भी आप social media platform में, follow करना मत भूलेगा, कैसे follow करेंगे, link आपको description में मिल जाएगा, click करेंगे, सिद करिएगा, वीडियो कैसा लगा, कोई doubt है वीडियो से related, comment box आप बच्चों के लिए भड़ दू, right, comment कर दिजिए, right, बिलेंगे next video पे किसी और interesting topic के साथ पढ़ते रहे हैं, मेहनत करते रहे हैं, क्योंकि आपका भी देना आएगा, thank you so much.